नमस्कार, आप देख रहे हैं StoryHow लाइव। मैं हूँ भाग्यश्री आप सभी के साथ। सबसे पहले आप सभी को हनुमान जयंती की ढेर सारी शुभकामनाएँ। भगवान से यही कामना करें कि घर रहकर हम इस महामारी से बाहर निकल पाए और हम सबकी रक्षा करें। देखिए, आज है lockdown का पंद्रहवा दिन। अभी भी तकरीबन आठ से नौ दिन है। चौदह अप्रैल को ये lockdown खत्म होने की बात थी, आ, लेकिन अभी ही थोड़ी ही देर पहले आ, एक मेजर अपडेट आया है, स्पेशली यूपी ज़िले के लिए। आ, जी हाँ, अनाउंसमेंट ये हुई है, जो बड़ी खबर है इस वक्त की, कि पंद्रह ज़िले, यूपी के पंद्रह ज़िलों को तीस अप्रैल तक के लिए कम्प्लीटली सील्ड किया जा रहा है। जी हाँ, दस से पंद्रह मिनट पहले ये अपडेट आया है। ये पंद्रह ज़िलों को तीस अप्रैल तक के लिए सील्ड कर दिया जा रहा है। तो अब आप समझ सकते हैं कि आ, हो सकता है कि यूपी के बाद आ, ये कुछ और जगहों तक एक्सटेंड किया जाए, यानी कि यूपी के हॉटस्पॉट्स को आइडेंटिफाई किया गया है और उन ज़िलों को सील्ड किया जा रहा है। आ, इसके अलावा हो सकता है कि इस तरह का फैसला हम यूपी के अलावा दूसरे स्टेट्स में भी देख पाएं, चाहे वो महाराष्ट्र की बात हो, जहां पर इस वक्त देश में सबसे ज़्यादा संख्या जो है महाराष्ट्र में है, तेलंगाना में हो सकता है, दिल्ली में हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे लगातार केसेस बढ़ रहे हैं। देखिए, इसके अलावा हम मध्य प्रदेश की बात कर सकते हैं, हम गुजरात की बात कर सकते हैं। नॉर्थ ईस्ट में इस वक्त जो है मामले इतने नहीं हैं, या पश्चिम बंगाल में इतना नहीं है, लेकिन जो हॉटस्पॉट्स हैं, जो स्टेट्स हॉटस्पॉट्स में आ रहे हैं, उनमें हो सकता है कि जैसे यूपी में ये फैसला लिया गया है, कंप्लीट lockdown को एक्सटेंड किया जा रहा है, तीस अप्रैल तक कंप्लीटली सील्ड किया जा रहा है। और दूसरी अपडेट ये है कि कोई भी व्यक्ति अगर अभी बाहर निकल रहे हैं राशन के लिए, ज़रूरी सामान लेने के लिए, आप बिना मास्क लिए या मुंह कवर किए आप घर से बाहर नहीं जा सकते हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट डिसीजन जो है वो लिया गया है। तो अभी क्या कुछ अपडेट्स हैं, मैं पहले तो आपको इस पर थोड़ा सा ब्रीफ कर देना चाहूंगी। देखिए, अभी जो टोटल केसेस मैं देख पा रही हूँ इंडिया में पाँच हज़ार से ऊपर टोटल केसेस हो चुके हैं, जिनमें से चार सौ लोगों की रिकवरी हो चुकी है कोरोना से, जो ठीक होकर अपने घर लौट चुके हैं। दूसरी तरफ अगर मैं डेथ संख्या यानी कि मौत की बात करूं तो तकरीबन डेढ़ सौ लोगों की मौत हो चुकी है भारत में कोरोना वायरस की चपेट में आने की वजह से। ऐसे में चलिए क्या अपडेट्स हैं, अभी जो आया है अपडेट उस पर मैं थोड़ा सा नजर डालूंगी, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको ज़िले के बारे में बता दूँ कौन कौन से ज़िले हैं। देखिए, कोरोना वायरस की की जो संख्या है वो क्योंकि बढ़ती जा रही है, ऐसे में बहुत ज़रूरी था कि इस तरह का एक फैसला जो है वो लिया जाए। और जो दूसरी चीज़ मैं देख पा रही हूँ कि अगर मैं पूरे दुनिया की संख्या की बात करूँ तो यहाँ पर आ, संख्या जो है वो डेढ़ लाख के ऊपर है और बयासी हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हुई है। सबसे ज़्यादा मौत पूरे दुनिया की अगर मैं बात करूँ तो इटली इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित है, जहाँ पर सत्रह हज़ार से ज़्यादा हो चुका है इसके आंकड़े। तो आइए पहले यूपी में क्या कुछ अपडेट है मैं उस पर एक बार नज़र डालूँगी कि यूपी के पंद्रह ज़िले जो हैं वो सील रहेंगे और 31 मई तक बैंक, कोई भी बैंक किसी किसान को नोटिस जारी नहीं करेगा। अभी कौन कौन से ज़िले हैं? देखिए इसमें लखनऊ है, शामली है, मेरठ है, बरेली है, बुलंदशहर, आगरा, गाजियाबाद, नोएडा, महाराजगंज, सीतापुर, सहारनपुर, बस्ती, फिरोजाबाद और कानपुर है। देखिए पूरे ज़िले में जहाँ भी पॉजिटिव केसेस आए हैं, जो भी संवेदनशील यानी कि हॉटस्पॉट्स या एपिसेंटर्स माना जा रहा है, उन इलाकों को सील कर दिया गया है। और ऐसा लखनऊ और नोएडा के कुछ इलाकों में वैसे देखिए पहले ही किया जा चुका है। यहाँ पर हमारे साथ एक दर्शक है जो ये पूछ रहे हैं, अंकित की पंद्रह अप्रैल को नहीं खुलेगा। अंकित बिल्कुल सही कहा आपने, यूपी के पंद्रह ज़िले तो पंद्रह अप्रैल को नहीं खुलेंगे अभी। ये जो पंद्रह जिलों के नाम मैंने बताए हैं ये अभी कंप्लीटली सील्ड कर दिया जा रहा है तीस अप्रैल तक के लिए। जी हाँ, ये पंद्रह जिलों के नाम जो हैं वो कंफर्म हुए हैं जो कि अभी सील होंगे। अभी हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन नहीं है कि यूपी के बाकी जो ज़िले हैं उन पर क्या काम होगा, वो lockdown के अंदर रहेंगे या वो खोल दिए जाएँगे। अभी इसको लेकर कोई जानकारी देखिए सामने नहीं आया है। दूसरी तरफ ये कि कई लोगों को ये भी लग रहा है कि कंट्रोल सेंटर में आप फ़ोन करके सामान मंगवाना जो वो संभव हो पाएगा। तो देखिए ऐसे में ये बात बहुत ही क्लियर है कि सिर्फ जो दुकान वाले हैं वही सामान आपके घर तक पहुंचाएँगे, ग्राहक अपने आप नहीं जा पाएँगे। दूसरा है कि सील का मतलब क्या है, लोग ये पूछ रहे हैं कि lockdown सील क्या ये सेम है या इसमें कुछ अलग है। सील का मतलब देखिए ये है कि जो भी आवश्यक सेवाएँ हैं वो छोड़कर किसी को कर्फ्यू के पास जारी नहीं होंगे। देखिए यहाँ पर बहुत ज़रूरी चीज़ें ये हैं कि जो भी आवश्यक इमरजेंसी वाली चीज़ें हैं उसके अलावा सब कुछ कंप्लीटली बंद दिया जाएगा। आ, किसी को भी घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं होगी। इन ये जो ज़िले हैं जिसके मैंने नाम लिए, इन सब के बॉर्डर्स जो हैं वो पूरी तरह से सील रहेंगे। मीडिया कर्मी की जो एंट्री बैन होगी या नहीं, इस पर अभी फ़िलहाल जो है सोच विचार किया जा रहा है। देखिए कोई खास कंडीशंस में मीडिया कर्मियों को, मेडिकल स्टाफ के लोगों को डेफिनेटली जाने दिया जाएगा, क्योंकि पुलिस कर्मी पूरी तरह से वहाँ पर तैनात होंगे। यहाँ पर हमारे साथ एक और आ, हमारे दर्शक है जो ये पूछ रहे हैं सावर जी की क्या पंद्रह तारीख को lockdown खुलेगा राजस्थान में। देखिए सावर जी, राजस्थान को लेकर अभी कोई अपडेट नहीं आया है। फिलहाल राजस्थान में पंद्रह तारीख तक जैसा lockdown है वो तो है ही, लेकिन अभी जो इन्फॉर्मेशन हमें मिली है वो सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश को लेकर मिली है।
सहारनपुर में अंकित ने फिर से पूछा, जी हाँ शायद सहारनपुर भी इसमें है, लेकिन सहारनपुर हाँ जी हाँ सहारनपुर भी जो है इसमें शामिल है अंकित, वो भी सील्ड रहेगा तीस अप्रैल तक के लिए। तो अभी देखिए बाकी स्टेट्स के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, जो हॉटस्पॉट्स हैं, जैसे कि अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि यूपी में तो ये पंद्रह ज़िले है ही लेकिन इसके अलावा दूसरे स्टेट्स में शायद ये सेम चीज़ हो सकती है कि दूसरे स्टेट्स में भी जो इस तरह के हॉटस्पॉट्स हैं, एपिसेंटर्स हैं, उनको भी शायद तीस अप्रैल तक के लिए सील कर दिया जा सकता है। ये उम्मीद लगा रहे हैं हम कि क्योंकि यूपी में ये ऑलरेडी डिक्लेयर हो गया है, तो हो सकता है कि बाकी के स्टेट्स में भी जो हॉटस्पॉट्स हैं उनको आइडेंटिफाई कर कर तीस अप्रैल तक के लिए उसको सील कर दिया जाए। इसके चांसेस पूरे पूरे हैं। Uh, लेकिन देखिए मास्क को लेकर भी इंफॉर्मेशन आई है कि मास्क बिल्कुल कंपलसरी है। आप बिना मास्क के अगर कोई भी अभी भी अगर आपको ज़रूरी सामान लेने जा रहे हैं तो आप बिना मास्क के नहीं जा सकते हैं, ये बात भी डिक्लेयर कर दी गई है। देखिए बिना मास्क के मैंने आपको बता ही दिया है। वहां पर दूसरी तरफ एक और बड़ी अपडेट जो आई है वो तमिलनाडु से आई है, दक्षिण भारत से। जी हाँ, तमिलनाडु के राज्यसभा सांसद टी के एस अलगुवन के जो निजी सचिव यानी कि उनके जो पर्सनल सेक्रेटरी हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और फिलहाल उनके उनके जो पर्सनल सेक्रेटरी हैं वो अपनी पूरी फैमिली के साथ क्वारंटाइन हो चुके हैं। बाहर के किसी भी व्यक्ति के साथ उन्हें कांटेक्ट में नहीं आने दिया जा रहा है और उनका पूरा का पूरा जो फैमिली है वो होम क्वारंटाइन में है। तो ये अभी की बड़ी अपडेट है। दूसरी तरफ देखिए मध्य प्रदेश से मैं अपडेट देख पा रही हूँ। मध्य प्रदेश के खरगोन की बात है ये। यहाँ पर एक ही फैमिली के आठ लोग जो हैं, आठ लोग कोरोना वायरस से पॉजिटिव पाए गए हैं और बताया जा रहा है कि ये लोग एक जमाती के संपर्क में थे। जमाती ये वही हैं जो दिल्ली के निजामुद्दीन के मरकज में शामिल हुए थे, जमाती वहां शामिल हुए थे, शायद ये उनके संपर्क में आए थे जिसके बाद ही परिवार के आठ लोगों को इन्फेक्शन हुआ है। बताया जा रहा है कि जिस जमाती से इन लोगों को कोरोना हुआ है उस जमाती की मां भी अपने बेटे के संपर्क में यानी कांटेक्ट में आने के बाद कोरोना वायरस से पीड़ित है। ये ऑब्वियस सी बात है कि उनसे वो व्यक्ति जिस जिस से भी कांटेक्ट में आया होगा वो कोरोना के चपेट में डेफिनेटली आएगा। दूसरी तरफ मुंबई में महानगर पालिका के एक हॉस्पिटल में नर्सेज और पैरामेडिक्स कर्मचारियों समेत जितने भी हेल्थ ऑफिशियल्स हैं उन्हें पीपीई के खिलाफ उन्होंने बुधवार को प्रदर्शन भी किया था, क्योंकि उन्होंने बताया था कि वहां पर एक महिला की मौत हुई थी और इस वजह से वहां पर उन्होंने प्रदर्शन किया था। देखिए जो अस्पताल के कर्मचारी हैं मुंबई में महानगर पालिका के, वो ये डिमांड कर रहे हैं कि वहां पर हॉस्पिटल में कोविड नाइन्टीन फैलने का खतरा जो है डेफिनेटली बहुत ज़्यादा है। कई हेल्थ कर्मी जो है वो पॉजिटिव भी पाए गए हैं। इस वजह से मुंबई के भी कई बड़े हॉस्पिटल्स हैं जो जिनको पूरी तरह से सील्ड कर दिया गया है। फिलहाल वहां से कोई बाहर नहीं निकल पा रहा है, जो अभी हम देख पा रहे हैं।
तो और क्या कुछ अपडेट्स आइए पहले हम आ, उन अपडेट्स पर नजर डालेंगे। महाराष्ट्र के सीएम की अपील है कि आगे आए मेडिकल फील्ड के अनुभवी पूर्वी सैनिक, सूबे को इस वक्त आपकी जरूरत है। देखिए, लगातार जितने भी स्टेट्स हैं वो यही कोशिश कर रहे हैं कि उनसे जितना हो सकता है, जो मैक्सिमम है वो किया जा सके, लोगों को सेफ रखा जा सके। और अब लोगों की जिम्मेदारी है कि वो इसमें पूरी तरह से कॉपरेशन दे। अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो ऐसे में लोगों को सेफ रख पाना काफी मुश्किल हो जाएगा। ऐसे में बहुत जरूरी है कि आप और हम हमारे स्टेट्स की जो गाइडलाइंस हैं उसको बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉलो करें। यहाँ पर हमारे साथ एक और दर्शक है चंदन, जो ये पूछते हैं कि क्या बिहार में 15 अप्रैल को खुलेगा। देखिए चंदन, बिहार को लेकर भी अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। अ, अभी जो सिर्फ इन्फॉर्मेशन हमें मिली है वो सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश को लेकर है। और अ, ऐसे में हो सकता है कि बिहार के कुछ हॉटस्पॉट्स भी यूपी के हॉटस्पॉट्स की तरह सील्ड कर दिए जाएं 30 अप्रैल तक और बाकी इलाकों को खोल दिया जाए। लेकिन अभी फिलहाल कुछ भी कहना मुश्किल है। आ, सरकार क्या डिसीजन लेती है, देखिए इस पर हम कुछ नहीं कह सकते। हो सकता है कि कंप्लीट lockdown एक्सटेंड भी कर दिया जाए या हो सकता है हॉटस्पॉट्स को सील कर दिया जाए। तो अभी बिहार को लेकर देखिए कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं है। ऑल राइट, हमारे साथ एक और दर्शक है जो पूछ रहे हैं कि क्या झारखंड में lockdown है। देखिए अनीश, अभी फिफ्टीन तक तो देखिए हर जगह lockdown है, ये आप जानते हैं, लेकिन आ, उसके आगे को लेकर अभी कोई डिक्लेरेशन नहीं है। अभी जो अनाउंसमेंट हुई है सबसे पहले वो यूपी के पंद्रह जिलों को लेकर हुई है जो कि हॉटस्पॉट्स माने जा रहे हैं और इन जिलों को अभी तीस अप्रैल तक के लिए पूरी तरह सील कर दिया जाएगा। तो आ, श्याम हमारे साथ वो भी पूछ रहे हैं कि क्या तीस अप्रैल तक होगा lockdown. देखिए श्याम जी, बिल्कुल हो सकता है, इसमें चौंकने वाली बात नहीं होगी, बल्कि हम यही सजेस्ट करेंगे कि आप मेंटली प्रिपेयर्ड रहें सभी कि हो सकता है कि प्रधानमंत्री जी इस पंद्रह अप्रैल के lockdown तारीख को पूरी तरह एक्सटेंड कर दें और अभी तक जैसे कुछ जिलों को आइडेंटिफाई करके किया गया, हो सकता है कि पूरे देश को एक बार फिर lockdown के लिए पंद्रह दिनों तक के लिए एक्सटेंड कर दिया जाए। इसमें कोई चौंकाने वाली बात होगी नहीं। तो आपको मेंटली प्रिपेयर रहना है क्योंकि यहाँ पर चीज बहुत सीरियस है, ये महामारी बहुत सीरियस है, इससे लड़ने का सिर्फ एक ही तरीका है ये lockdown, इसके अलावा हमारे पास और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो हो सकता है कि ये चीज एक्सटेंड हो, तो हमें बिल्कुल मेंटली इसके लिए प्रिपेयर रहना चाहिए, यही मैं सजेस्ट कर सकती हूँ। ऑल राइट, क्या कुछ और अपडेट है मध्य प्रदेश से? देखिए जो अपडेट मिल रही है मुझे, कोरोना के कारण आ, सरकार ने लगाया है ई एस एम ए, तत्काल प्रभाव से लागू है। कोरोना वायरस के कारण उत्तर प्रदेश के, जैसे मैंने बताया, पंद्रह जिले सील्ड हैं। यूपी के बाराबंकी में कोरोना संक्रमित होने के बावजूद बैंक से पैसा निकालने गए शख्स, मुकदमा दर्ज। देखिए ये आ, मैं लगातार आपसे हमारे लाइफ के ज़रिए ये बता रही हूँ, ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप में सिम्टम है, अगर आपको पता है कि आप कोरोना पॉजिटिव हैं और या आप में वो सिम्टम्स हैं, प्लीज़ घर से बाहर कदम ना निकालें। बहुत ज़रूरी है कि आप इस चीज़ को सीरियसली लें। देखिए, बाराबंकी में जो इस व्यक्ति ने किया, जो कि संक्रमित थे, उसके बावजूद वो बैंक गए हैं पैसा निकालने के लिए। इस वक्त आपकी सेफ्टी और आपके अलावा जितने लोगों के कांटेक्ट में आप आ रहे हैं उनकी सेफ्टी बहुत मायने रखती है। आप नहीं समझ रहे हैं कि आपके इस बाहर निकलने से, घर के बाहर कदम रखने से आप अपने साथ कांटेक्ट में आए आसपास के कितने लोगों की जान खतरे में डाल रहे हैं। तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि इस तरह की चीजें ना करें। अगर आप क्वारंटाइन में रहेंगे तो आप अपनी जान भी बचाएँगे और बाकियों की भी जान बचाएँगे। अनीश यहाँ पर कह रहे हैं कि पंद्रह की पाँच दिन के लिए रिलैक्सेशन दिया जाएगा और वापस। अनीश, बिल्कुल पॉसिबिलिटी है। देखिए, इस वक्त हम तो कुछ भी नहीं कह सकते, हर तरह की पॉसिबिलिटी है। सेंट्रल गवर्नमेंट देश के लिए, सेफ्टी के लिए लोगों की जो बेस्ट पॉसिबल होगा वो करेंगे। एंड I think कि हम सब बतौर सिटीजन्स हमें उनके हर फैसले में कोऑपरेट करना चाहिए, चाहे वो आप हों, हम हैं, मीडिया के लोग हैं, पुलिस के लोग हैं, मेडिकल स्टाफ के लोग हैं। आई थिंक गवर्नमेंट जो भी डिसीजन लेगी आगे आ, वो बेस्ट होगा, वो लोगों की सेफ्टी के लिए लिया जाएगा। और मैं यही एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप और हम बतौर सिटीजन्स सरकार के इस फैसले में पूरी तरह से अपनी भागीदारी दे, कॉपरेशन दे। जैसा जैसा गाइडलाइंस दिया जा रहा है हम उस चीज़ को फॉलो करें। मैं बस यही रिक्वेस्ट कर सकती हूँ। तो ये हो सकता है कि पाँच दिन के लिए रिलैक्सेशन दिया जाए, कुछ कुछ एक चीज़ें खोल दी जाएं और उसके बाद दोबारा हो, एनीथिंग इज पॉसिबल. तो इस पर अभी फिलहाल कुछ भी कहना काफ़ी मुश्किल है। दूसरी तरफ दिल्ली से निजामुद्दीन स्टेशन पर तैनात रिजर्वेशन सुपरवाइजर कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो देखिए, निजामुद्दीन का जो इलाका है जमात वाले मरकज मामले के बाद से ही बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और ऐसे में वहां पर एक एक करके केस जो है वो सामने आ रहा है। ऐसे में वो पूरा इलाका इस वक्त सील्ड है, तो हो सकता है कि इस इलाके को भी तीस अप्रैल तक के लिए सील कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कोरोना वायरस का फ्री टेस्ट जो है वो सरकार सुनिश्चित करे। रैपिड टेस्ट की बात की जा रही थी कि आ, लगातार आ, कहा जा रहा है कि जो भी हॉटस्पॉट्स हैं वहां पर टेस्ट किट्स अवेलेबल हो और वहां पर रैपिडली टेस्ट करवाया जाए लोगों का, ताकि क्योंकि कई बार ऐसा हो रहा है कि बिना सिम्टम के भी लोग कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं, तो ऐसे में उस चीज से बचाने के लिए ये हो सकता है कि रैपिड टेस्ट जो है वो एपी सेंटर्स में करवाया जाए। और जर्मनी में अब तक देख पा रही हूँ कि अब तक कोरोना के मामले जो हैं वो तकरीबन एक लाख से ऊपर चले गए हैं, अठारह सौ इकसठ लोगों की मौत है। सीरियस कंडीशंस हैं, अगर मैं जर्मनी, इटली, स्पेन, अमेरिका की बात करूँ, इन देशों में इस वक्त सिचुएशन बहुत ही क्रिटिकल है, क्योंकि वहाँ पर लगातार जो है संख्या वो बढ़ती जा रही है। दूसरी तरफ़ सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखने को गुरुग्राम की सब्ज़ी मंडी में ऑड इवन फॉर्मूला लागू किया जा रहा है। दूसरी तरफ़ भोपाल से अपडेट है, भोपाल में कोरोना के सात और पॉजिटिव केसेस पाए गए हैं, जिनमें से 90 पीड़ितों की संख्या जो है वो अब हो चुकी है। तो देखिए, मध्य प्रदेश में भी लगातार, जैसे मैं बता रही थी कि कोरोना पॉजिटिव की जो संख्या है वो बढ़ती जा रही है। अगर मैं दिल्ली की इस वक्त बात करूँ तो सुबह के जो अपडेट्स थे, दिल्ली में कोरोना के पाँच सौ छिहत्तर मामले हो चुके हैं और पैंतीस आईसीयू में है, वेंटिलेटर पर आठ मरीज़ हैं। तो अब आप समझ रहे हैं कि स्थिति किस तरह से है, आ, काफी काफी क्रिटिकल स्थिति है। दूसरी तरफ़ आंध्र प्रदेश की मैं बता दूँ, आंध्र प्रदेश में कोरोना के पंद्रह नए मामले देखिए सामने आ गए हैं और अब आंध्र प्रदेश में तीन सौ उनतीस हो चुका है मरीजों की संख्या। और हमारे देश में जैसे कि मैंने आपको बताया है कि पांच हज़ार के ऊपर जो है संख्या जा चुकी है, लगभग डेढ़ सौ लोगों की जान चली गई है। उत्तर प्रदेश से भी लगातार कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं। आज ही उत्तर प्रदेश में दो और नए मामले आए हैं। राजस्थान में कोरोना के पाँच नए मामलों की पुष्टि हो चुकी है, मरीजों की संख्या 348 हुई है। जम्मू कश्मीर में भी कोरोना के 10 नए मामलों की पुष्टि हुई है, 125 मरीजों की तादाद हो चुकी है। दूसरी तरफ़ कोरोना को लेकर सभी एजेंसियाँ काफ़ी सतर्क और अलर्ट पर हैं और नेपाल बॉर्डर पर भी देखिए सतर्कता बढ़ा दी गई है, क्योंकि नेपाल से भी कई लोग दिल्ली के मरकज में शामिल हुए थे। ऐसे में वहाँ पर भी स्थिति जो है वो बहुत क्रिटिकल है और अलर्ट पर कर दिया गया है। दूसरी तरफ़ आ, मैं देख पा रही हूँ हिमाचल प्रदेश में एक दिन में नौ जमाती जो है कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और दूसरी तरफ़ फ्रांस में भी लगातार आंकड़े बढ़ रहे हैं, दस हज़ार के ऊपर जा चुका है। अमेरिका में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के से 2000 लोगों की मौत हो गई है। अब आप समझ रहे हैं 24 घंटे में 2000 लोग अपनी जान गंवा रहे हैं। किस भयानक तेज़ी से ये महामारी जो है वो बढ़ती जा रही है। स्पेन में अब तक तेरह हज़ार से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है। इटली में सत्रह हज़ार से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है। इस वक्त स्थिति जिस तरह से खराब है, कुछ भी कहना काफ़ी मुश्किल है। ब्रिटेन में देखिए कोरोना वायरस की चपेट में आने से अब तक छह हज़ार से ऊपर लोगों की मौत हो चुकी है। और न्यूयॉर्क में कहा जा रहा है कि अमेरिका के न्यूयॉर्क में ग्यारह सितंबर का जो हमला था उससे भी ज़्यादा लोग अब कोरोना से मर रहे हैं। इस शहर में अब तक बत्तीस सौ से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई। अब आप समझ रहे हैं कि कितनी भयावह स्थिति इस वक्त जो है यहाँ पर नज़र आ रहा है कि स्थिति वाकई दिन पर दिन दिन पर दिन जो है वो खराब होती जा रही है। आइए कुछ और अपडेट्स हैं, हम उस पर भी एक बार नज़र डाल लेते हैं।
दूसरी तरफ यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि आ, कोरोना पर सुप्रीम कोर्ट का निर्देश है कि निजी लैब में ही मुफ्त जांच करवाई जाए, रिम्बर्समेंट के लिए जो है वो तंत्र बनाए जाए और लगातार लोग जो है वो मदद के लिए आगे आ रहे हैं और लगातार संख्या क्योंकि बढ़ रही है इसलिए कई लोग हैं जो हेल्प कर रहे हैं और ये काफ़ी अच्छी बात है कि इस वक्त जो लोग हेल्प के लिए आगे आ रहे हैं उनका उन, उनका ये जो हेल्प किया जाना है वो बहुत ही अहमियत है। यहाँ पर सावर कह रहे हैं कि सरकार का जो भी फैसला होगा हम सहमत हैं। बिल्कुल सावर जी, आ, हम सब सहमत हैं क्योंकि केंद्र सरकार इस वक्त लोगों की सेफ्टी को देखते हुए जो भी फैसला लेगी वो बिल्कुल सही होगा, ज़रूर थोड़ा स्ट्रिक्ट होगा, सख्ती बरतना बहुत ज़रूरी है, लेकिन मुझे लगता है कि हम सबको उसमें सहयोग करना चाहिए। यहाँ पर एक और दर्शक है, can you speak Arabic? I am sorry, I can not speak Arabic, only Hindi and English. यहाँ पर श्याम जी कह रहे हैं कि क्या दिल्ली में तीस अप्रैल तक होगा? दिल्ली में जॉब करता हूँ, रहने वाला हूँ यूपी का, और कंपनी तो छुट्टी का सैलरी काट दी, कृपया मेरी बात देखिए श्याम जी, पहली चीज़ तो ये है कि मोदी जी ने बहुत क्लियर कहा है कोई भी कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ की सैलरी नहीं काट सकती है। दूसरा ये है कि दिल्ली को लेकर अभी कोई अपडेट्स नहीं है, लेकिन बिल्कुल हो सकता है कि दिल्ली में lockdown बढ़ा दिया जाए क्योंकि दिल्ली में काफ़ी जगह हॉटस्पॉट्स हैं। दूसरा है कि यूपी के लिए मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि यूपी के पंद्रह ज़िले सील हो रहे हैं, तीस अप्रैल तक वो सारे बॉर्डर सील रहेंगे। तो मेरी आपसे यही राय है, आपको यही सजेशन है कि श्याम जी आप जहाँ भी अभी हैं प्लीज़ वहीं रहें, कहीं वहाँ से निकल के अपने घर की ओर जाने की कोशिश बिल्कुल ना करें। एक आ, समझदार नागरिक की जो भूमिका है, प्लीज़ I expect कि आप सब अभी जहाँ भी हैं कृपया वहीं रहें। आ, ये आपकी सेफ्टी के लिए भी है, आपकी फैमिली के लिए भी है। आ, अगर आप यूपी में रहते हैं तो आप अभी फ़िलहाल यूपी ना जाएं, दिल्ली में आप जहां जॉब कर रहे हैं आप अभी फ़िलहाल अपने स्पॉट पर ही रहें, क्योंकि दिल्ली को लेकर देखिए अभी कोई अपडेट नहीं है। जैसे ही कोई अपडेट आएगा तो डेफिनेटली वो हर जगह फ्लैश होगा, इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, लेकिन दिल्ली के lockdown को लेकर फिलहाल अभी कोई अपडेट नहीं है। ऑलराइट, तो कुछ और अपडेट्स हैं, मैं पहले उस पर नज़र डालना चाहूँगी। देखिए, मैंने आपको एक ऐप के बारे में बताया था, आरोग्य सेतु ऐप जो गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, और आ, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है क्योंकि इस वक्त सीरियसनेस काफ़ी ज़्यादा है इस चीज़ को लेकर, आप सभी उस ऐप को ज़रूर इंस्टॉल करें और देखिए वहाँ पर आपको काफ़ी मदद मिलेगी। अगर आपको ज़रा भी सिम्टम लगे तो आप वहाँ पर बात करके जान सकते हैं, आप जिस इलाके में है वो एरिया कितना सेफ है आप उससे जान सकते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त आप उस ऐप को इंस्टॉल करें जो आपकी सेफ्टी के लिए ज़रूरी है। चक्रेश हमारे साथ लाइव जो कह रहे हैं कि मेरी माँ मेरठ में फंसी हुई है और मैं काशीपुर में रहता हूँ, क्या मैं उनको ला सकता हूँ? चक्रेश, I am sorry, इस वक्त मेरठ और इसके अलावा जो पंद्रह ज़िले हैं UP के, जैसा कि मैंने बताया कि इसके बॉर्डर्स सील हो रहे हैं, आप अभी कहीं भी ट्रैवल नहीं कर सकते हैं। और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप अपनी माँ से फ़ोन पर बात कर लें और उन्हें या उनके आसपास अगर कोई है तो उन्हें एक सेफ़ जगह जगह रखें उनके लिए, वो आप कर सकते हैं। लेकिन अभी आप ट्रैवल करके उन्हें नहीं ला सकते हैं क्योंकि इस वक्त सारे बॉर्डर सील कर दिए जा रहे हैं। ट्रैवलिंग बिल्कुल भी अलाउड नहीं है और सेफ्टी के तौर पर भी अगर मैं देखूँ तो वो सेफ़ नहीं होगा। तो अभी आप जहाँ हैं और आपकी मदर जहाँ हैं, हम यही सजेस्ट करेंगे कि आप फ़िलहाल वहीं रहें, सेफ्टी के पर्पज़ से वो काफ़ी सही है। ऑलराइट, दूसरी तरफ़ देखिए यहाँ पर एक और अपडेट है, एक बड़ी लापरवाही की खबर मैं देख पा रही हूँ। देखिए लापरवाही एक ऐसी चीज़ है, अगर आप इस चीज़ को सच में सीरियसली नहीं लेंगे तो काफ़ी मुश्किल हो सकती है। यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ कि दिल्ली के नॉर्दर्न रेलवे सेंट्रल हॉस्पिटल में एक उनसठ साल का रेल कर्मचारी 31 मार्च को बुखार और सांस की शिकायत लेकर पहुँचा था। 2 अप्रैल को उसकी तबीयत काफी बिगड़ गई और उसे नॉर्मल वार्ड में भर्ती कर दिया गया। तो आ, उसके बाद ये हुआ है कि आ, जिस नॉर्मल वार्ड के डॉक्टर ने कोविड नाइन्टीन वार्ड में उसे भेजा, लेकिन वहाँ से भी उसे दवा देकर घर भेज दिया गया। अगले दिन वो फिर अस्पताल आता है जहाँ पर नॉर्मल वार्ड में उसे देखकर उसे घर भेज दिया गया और उसके बाद उसकी तबीयत काफी बिगड़ जाती है और उसके बाद तीन अप्रैल को उसे करोल बाग के डायग्नोस्टिक सेंटर भेजा जाता है, जहाँ पर उन लोगों ने हॉस्पिटल को फोन कर उनकी लापरवाही के बारे में शिकायत की और उसे कोविड नाइन्टीन के वार्ड में जाने के लिए बोला। तो देखिए इस तरह की लापरवाही अगर होती है तो यहाँ पर रिस्क काफी ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि वो व्यक्ति जिस जिसके संपर्क में आया होगा, आप समझिए कि उनके लिए कितना बड़ा रिस्क यहाँ पर सामने है। लखनऊ से भी कोरोना पॉजिटिव के दो नए मामले आ चुके हैं। तो यहाँ पर लगातार जो हम अपडेट्स देख पा रहे हैं, आज पंद्रहवें दिन भी केरला में 336 हो चुका है, महाराष्ट्र में आंकड़ा हजार के ऊपर जा चुका है, कर्नाटका में 175, तेलंगाना में तीन गुजरात में एक सौ पैंसठ, राजस्थान में 328, UP में 326, दिल्ली में पाँच सौ छिहत्तर, पंजाब में इक्यानवे, तमिलनाडु में 690, हरियाणा में एक सौ सैंतालीस, मध्य प्रदेश में दो सौ उनतीस, जम्मू कश्मीर में 116, पश्चिम बंगाल में निन्यानवे, आंध्र प्रदेश में 305, लद्दाख में 14, बिहार में 38, चंडीगढ़ में 18, अंडमान निकोबार में 10 है, छत्तीसगढ़ में 10, उत्तराखंड में 31, गोवा में 7, ओडिशा में 42, हिमाचल प्रदेश में 18, मिजोरम में एक, पुडुचेरी में 5, मणिपुर में दो, अरुणाचल प्रदेश में एक, असम में 27 और झारखंड चार। देखिए ये टोटल आंकड़े हैं जो मैंने अभी आपको बताए हैं हमारे अलग अलग स्टेट्स में कोरोना पॉजिटिवों की जो संख्या है प्रेजेंटली वो फिलहाल ये है।
और देखिए, कई बार हम ये भी देख रहे हैं कि काफ़ी लोग जो हैं वो अफवाह फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि व्हाट्सएप या किसी भी सोशल मीडिया के माध्यम से किसी भी तरह की अफवाह ना फैलाएँ। इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बहुत संजीदा तरीके से सोशल मीडिया पर एक्टिव रहें, पॉजिटिव चीज़ों के लिए इसका इस्तेमाल करें। किसी भी तरह के पैनिक वाले या फेक न्यूज़ को फॉरवर्ड ना करें, क्योंकि इस वक्त आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स जो हैं वो पूरी तरह से मॉनिटर किए जा रहे हैं। कई लोगों पर एफआईआर ऑलरेडी दर्ज है, इसलिए कुछ भी ऐसा फॉरवर्ड ना करें जो आपके लिए मुसीबत क्रिएट करे। दूसरी तरफ अनिल देशमुख ने तबलीगी प्रोग्राम में एनएसए के शामिल होने पर सवाल उठाए हैं और केंद्र पर आरोप लगाया है। देखिए, लगातार हम आपको बता रहे हैं कि क्या अपडेट्स आ रहे हैं। इस वक्त सोशल मीडिया पर भी काफ़ी कुछ चल रहा है। मैं आपको सबसे पहले सोशल मीडिया के बारे में थोड़ा सा और अपडेट देती हूँ कि Twitter पर इस वक्त क्या कुछ अपडेट आ रहे हैं। दूसरी तरफ यहाँ पर कहा जा रहा है, जो थोड़ी देर पहले का अपडेट मैं देख पा रही हूँ कि स्टेट कैबिनेट्स जो हैं लगातार सभी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि lockdown को बढ़ाया जाए। यहाँ पर उत्तराखंड की बात हो रही है। उत्तराखंड के स्टेट गवर्नमेंट ने प्रपोजल भेजा है केंद्र सरकार को कि lockdown को बढ़ाया जाए, जो कि उत्तराखंड के मिनिस्टर मदन कौशिक जी ने इंफॉर्मेशन दी है। दूसरी तरफ यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल रही है कि लास्ट 24 घंटे में पाँच डेथ हुई है। कोविड नाइन्टीन के मरने वालों की जो संख्या वो तेरह हो चुकी है। पीएमसी वर्कर्स ने रिफ्यूज कर दिया कई लोगों की बॉडीज जलाने से। यहाँ पर ये पुणे के अपडेट्स हैं। पुणे में पाँच डेथ्स अब तक हो चुकी हैं लास्ट 24 घंटे में। दूसरी तरफ एम्स के दिल्ली रजिस्ट्रार ने कहा है कि आ, कोई ऑप्शन नहीं है पीएम केयर्स पर डोनेशन के लिए। यहाँ पर जितने भी रेसिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन है उन्होंने वॉलंटरीली जो है ऑप्ट किया है। दूसरी तरफ जैसे कि मैंने आपको बताया है कि पंद्रह जिले जो सील हो गए, यहाँ पर सिर्फ होम डिलीवरी और मेडिकल टीम्स अलाउ होंगी UP के इन पंद्रह जिलों को जिनको कल से सील किया जा रहा है। और वो इसीलिए किया जा रहा है ताकि कम्युनिटी स्प्रेड को रोका जा सके, क्योंकि अगर कम्युनिटी स्प्रेड होता है तब आप समझ सकते हैं कि स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। इसीलिए इस कम्युनिटी स्प्रेड को रोकने के लिए ये बड़ा कदम जो है वो UP में उठाया गया है। और बिल्कुल हमारे साथ जो लोग जुड़ रहे हैं वो हमसे यही पूछ रहे हैं कि क्या दूसरे स्टेट्स पर भी ये असर करेगा, क्या दूसरे स्टेट्स पर भी पंद्रह तारीख के बाद lockdown को बढ़ाया जाएगा? तो बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट्स रिक्वेस्ट कर रही हैं केंद्र सरकार को कि सुरक्षा के तौर पर अगर देखें तो हम सभी स्टेट्स में इस चीज़ को एक्सटेंड करें, तो इसमें कोई चौंकाने वाली बात नहीं होगी कि बाकी स्टेट्स में भी सील कर दिया जाए और इस lockdown को आगे बढ़ा दिया जाए। ये बिल्कुल हो सकता है।
दूसरी तरफ पंजाब में पाँच फैक्ट्रीज लुधियाना में उन्होंने इनिशिएटिव लिया है पीपीईज क्रिएट करने के लिए। इस वक्त देखिए पीपीई की कमी पाई जा रही है, जो पूरा प्रोटेक्टिव गियर है, मास्क की कमी हो रही है। ऐसे में इस चीज को कंप्लीट करने के लिए लोग जो हैं वो आगे आ रहे हैं। दूसरी तरफ लुधियाना में कई गाँव के एंट्री पॉइंट्स को फिलहाल बंद कर दिया गया है। इधर मैं एक और अपडेट देख पा रही हूँ। सोनिया गांधी ने पीसीईज यानी कि सारे प्रदेश कांग्रेस कमिटीज के प्रेसिडेंट्स के साथ इंटरैक्ट किया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए और जो है वो इंटरैक्ट करने वाली है। इनफैक्ट माफ करेगा, 11 अप्रैल को वो इंटरैक्ट करेंगी और कोविड 19 को लेकर जो भी रिलीफ का काम किया जा रहा है, कांग्रेस द्वारा जो भी काम किया जा रहा है, उसको लेकर वो डिस्कशन करेंगी। दूसरी तरफ यहाँ पर महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे ने रिक्वेस्ट की है सभी रिटायर्ड आर्मी पर्सनल से जिनका एक्सपीरियंस है मेडिकल में, नर्सेज, वार्ड बॉय से, कि वो इस वक्त आ, आ, उनकी ज़रूरत है। ऐसे में वो सभी लोग जो है आगे आए हेल्प के लिए और अपना सहयोग दे, आ, क्योंकि इस वक्त लोगों की ज़रूरत है और ऐसे में जितने भी रिटायर्ड मेडिकल के से रिलेटेड लोग हैं वो सब अपने सहयोग के लिए आगे आ सकते हैं। दूसरी तरफ केरला में दो कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स को डिस्चार्ज किया गया है जो कि ठीक हो गए हैं। जब वो बाहर से आकर, जब वो अब्रॉड से आए थे तो उनका केरला कोरोना पॉजिटिव पाया गया था, लेकिन अब वो ठीक है और उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया है। दूसरी तरफ उत्तराखंड कैबिनेट ने मिनिस्टर्स और एमएलएज के आगे की सैलरीज में थर्टी परसेंट कट की बात कही है और एक करोड़ हर एक एमएलए के लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड पर जो है वहाँ से लेकर रिलीफ फंड में डाला जाएगा, जो कि इस वक्त जरूरी है। इस वक्त रिलीफ फंड्स के बहुत ज्यादा जरूरी है। दूसरी तरफ एक एक्स्ट्रा प्रिकॉशनरी मेजर के तौर पर मैं देख पा रही हूँ कि गंजम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने door to door health screening की बात कर रही है। कल से अराउंड सात लाख परिवार जो उनको उनको स्क्रीन किया जाएगा सिक्योर सेफ्टी मेजर्स के लिए, जो कि इस वक्त ज़रूरी है। और देखिए दूसरी खबर ये भी है कि वुहान, चाइना का वुहान जो है वहाँ पर lockdown खत्म होने वाला है और वहाँ पर लोग नॉर्मल लाइफ में आने वाले हैं, रेस्ट्रिक्शंस वहाँ पर आने वाले हैं। तो ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि कोरोना वायरस का जो असर है वो धीरे धीरे खत्म होने लगा हो और इस वजह से शायद ये फैसला लिया गया हो। यहाँ पर श्याम जी कह रहे हैं कि अगर वो दिल्ली में बने रहेंगे, लेकिन अगर छुट्टी की सैलरी कंपनी काट रही है तो खाने पीने की। श्याम जी, हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप अपने लोकल एरिया में इस बात की जानकारी दें। I am sure कि कंपनी सैलरी कट नहीं करेंगी और वो डेफिनेटली ध्यान देंगी कि उनके एम्प्लॉयज़ को खाने पीने की मुश्किल ना हो। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप अपने लोकल एरिया के हेल्पलाइन नंबर पर बात करें, वहाँ के लोकल पुलिस में बात करें, तो I am sure वो आपके लिए कोई ना कोई सजेशन ज़रूर लेकर आएँगे।
और राइट यहाँ पर मैं कुछ और अपडेट्स देख पा रही हूँ। देखिए, खाने पीने की सभी चीज़ों को लेकर कहा जा रहा है कि कहीं कोई कमी नहीं होगी और लोगों को जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो डेफिनेटली मिलेगा। ख़ास तौर पर जो सील किए हुए जगह है, वहाँ पर डेफिनेटली खाने पीने की चीज़ें जो है वो लोगों के लिए अवेलेबल रहेंगी। आंगनबाड़ी की जो वर्कर्स हैं वो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। नॉर्थ ईस्ट मिजोरम की तस्वीर है, जहाँ पर आंगनबाड़ी के वर्कर्स जो हैं प्रोटेक्टिव मास्क सिलकर तैयार कर रही हैं, क्योंकि इस वक्त मास्क की कमी हो रही है। ऐसे में उन लोगों ने इस, ये तैयार कर कर वो इसे भेज रहे हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है। तुगलकाबाद एरिया को भी पूरी तरह से सैनिटाइज कर दिया गया है, क्योंकि इस इलाके से भी कई खबर थी, अपडेट्स मिल रही थी। और दूसरी तरफ़ देखिए कोरोना वायरस के बारे में अवेयरनेस लाने के लिए हर स्टेट में काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग किया जा रहा है। कहीं पर कोरोना वायरस थीम कार है, कहीं पर police corona virus theme helmet लगाई हुई है तो काफ़ी कुछ किया जा रहा है। कहीं पर पुलिस ने यमराज का रूप धारण किया है और लोगों को सचेत कर रही है। तो पुलिस भी अपनी तरह से पूरा सहयोग दे रही है, लोगों को अवेयर करने की कोशिश कर रही है कि लोग इस चीज़ को सीरियसली लें और वो ये समझें कि इस वक्त जो सिचुएशन है वो कितनी क्रिटिकल है, लोग इसे हल्के में ना ले, घर से बाहर ना निकलें, लगातार जो गाइडलाइंस दी जा रही है हम उसका पालन करें, ये बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर देखिए मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग घर के अंदर बने रहें। इस वक्त आपका घर से बाहर निकलना काफ़ी रिस्की हो सकता है, इसलिए घर से बिल्कुल बाहर ना निकलें। और यहाँ पर मैं एक और अपडेट आपको ज़रूर दे दूँ कि कोरोना की चपेट में इस वक्त भारत के देखिए करीब आधी, आधे ज़िले आ चुके हैं, जिनमें से 10 जो हैं वो हॉटस्पॉट्स बन चुके हैं। मैं उसके बारे में भी आपको थोड़ा बता, बताऊँगी। और दूसरी तरफ़ साउथ अफ्रीका से दिल्ली के मरकज में शामिल हुए परिवार के आठ लोग संक्रमित हैं, जैसे कि मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है। हिरासत में आए हैं बीजेपी नेता किरीट सोमैया, जो कि lockdown में बाहर निकल रहे थे। तो यहाँ पर बहुत ज़रूरी है कि प्लीज़ एक अच्छे सिटीजन होने के नाते आप इस चीज़ को फॉलो करें। दिल्ली में कोरोना कमांडोज का सम्मान फूल बरसाकर किया गया, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि जो हमारे कोरोना वॉरियर्स हैं, जो हमारे कोरोना कमांडोज हैं, वो हमारी सेफ्टी के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। ऐसे में एक एक छोटा अप्रिसिएशन जो है उनके लिए वो बनता है। तो सबसे पहले मैं आपको जो अपडेट देना चाह रही थी, जो हॉटस्पॉट्स है, मैं थोड़ा सा पहले आपको वो बता दूँ। कोरोना ने 727 में से आ, मैं इंडिया की बात कर रही हूँ, 330 जिले में अपने पैर जो है वो पसार लिए हैं, ठीक है, और 238 जिलों में 10 से कम है कोरोना के मामले। देखिए यहाँ पर मैं देखी हूँ कि कोरोना वायरस संक्रमण का जो फैलाव है 6 अप्रैल तक की मैं बात कर रही हूँ, भारत के करीब करीब आधे जिलों तक तो वो पहुँच ही गया है। ज्यादातर केस मुंबई और नई दिल्ली समेत देश के 10 सबसे प्रभावित जिले यानी कि हॉटस्पॉट्स जो सामने आ रहे हैं।
यहाँ पर जो हॉटस्पॉट्स है, पहले तो हम उसका थोड़ा बताएँगे। 6 अप्रैल की शाम तक के जो अपडेट्स के हिसाब से मुंबई में सबसे ज्यादा यानी कि 426 केस दर्ज हुए हैं। इसके बाद नंबर आता है हैदराबाद और कासरगोड यानी कि केरल जिलों का। उसके बाद देश में 238 ऐसे जिले हैं जहां केसेस की संख्या 10 से कम है और वहीं संतावन जिलों में संख्या 10 से 50 है। ठीक है, तो यहाँ पर जो मैं प्रमुख देख पा रही हूँ 10 स्पॉट्स, गौतम बुद्ध नगर, यूपी का गौतम बुद्ध नगर यानी कि नोएडा, दिल्ली, इंदौर, पुणे, मुंबई, कसारगोड जो कि केरला में है, कन्नूर, कोयम्बटूर, चेन्नई, हैदराबाद। तो ये है वो 10 हॉटस्पॉट्स इंडिया के जहां पर सबसे ज्यादा मामले हैं। यहाँ पर कुल केस चालीस फीसदी से ज्यादा दर्ज हुए हैं। देखिए, देश भर में इस वक्त 21 दिन का lockdown जारी है। आज इसका पंद्रहवां दिन है, करीब छह दिन और हैं। और ऐसे में अभी जो हमने आपको बताया कि कुछ जिलों में इसे बढ़ाकर तीस अप्रैल तक के लिए कर दिया गया है। ऐसे में लोगों के सवाल आने शुरू है और जाहिर है कि लोग जानना चाहते हैं कि क्या पूरे इंडिया में ये lockdown एक्सटेंड होगा, तो फिलहाल इस पर कोई जानकारी नहीं है। लेकिन आ, कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर सरकार सेफ्टी मेजर्स को ध्यान में रखते हुए इस lockdown को सभी जगहों पर एक्सटेंड कर दे। तो फिलहाल इस लाइव में इतना ही। हमारी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप सभी घरों के अंदर बने रहें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें, हाइजीन मेंटेन करें और जो भी गाइडलाइंस जारी हो रही हैं उसको प्लीज़ स्ट्रिक्टली फॉलो करें। And thank you so much for watching us live.